Hello traders, welcome to my channel. My name is Abhay Patil, back with the new learning video. और इस वीडियो में हम Chart Reading करेंगे, ठीक है। Chart Reading क्या होता है पहले वो समझते हैं। Chart Reading बेसिकली हम आज के कहाँ पे पॉसिबल एंट्रीज बन सकती थी, कहाँ पे हमारे सेटअप्स बन सकते थे, कहाँ पे स्टॉप लॉस हिट हो सकता था, किस मूव पे क्या साइकोलॉजी हुई और किस मूव पे क्या ट्रेड बन सकता था, ये सब चीज़ें डिस्कस करेंगे। ये एक लर्निंग है और इसमें हम बिहेवियर भी थोड़ा पढ़ेंगे, लेकिन यूजुअली हम बिहेवियर में बहुत सारे ट्रेड्स के बारे में डिस्कस करते हैं, यहाँ पे हम बहुत सारे साइकोलॉजी के बारे में डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो देखो अभी अगर मैं 15 मिनट्स चार्ट खोलता हूँ तो क्या हुआ पहले ये समझते हैं। यहाँ पे बेसिकली मार्केट ने दोनों तरफ एसएल खाए, कैसे दिखाता हूँ। अब अगर हम कल की बात करेंगे तो कल क्या हुआ, मार्केट अगर क्लोजिंग कहाँ पे दिया, मार्केट ने क्लोजिंग दिया इस ब्रेकडाउन पे, मार्केट ने यहाँ पे क्लोजिंग दिया। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो सब लोग क्या सोचे, अरे हेड एंड शोल्डर बन चुका है और मार्केट अच्छा ब्रेकडाउन दे चुका है, अरे रिटेस्ट होके फिर रेड कैंडल बनाए, चलो मैं ओवरनाइट पुट लेकर जाता हूँ। वेरी ऑब्वियस, काफ़ी ऑब्वियस, रिटेलर्स काफ़ी ऑब्वियस चीज़ें सोचते हैं। और क्या हुआ, मार्केट अगले दिन गैप अप खुला, इन सब के स्टॉप लॉस हिट हो गए। अब क्या हुआ, पुट वाले जितने लोग पुट में थे या सेलिंग की तरफ थे, मार्केट जो शॉर्ट सोच रहे थे, उन सब का स्टॉप लॉस मार्केट ने गैप अप खुलते से हिट कर दिया। अब क्या होता है, मार्केट क्या करता है, ये सी वाले तो बहुत अच्छा प्रॉफिट देखने लग गए। अब ये लोग क्या करते हैं, सोचते हैं गैप अप है और यहाँ पे ब्रेकआउट आ चुका है, अब चलो हम जो है लॉन्ग ट्रेड करते हैं। और मार्केट ने कैसे इनको ट्रैप किया, अगर आप निफ्टी में वन मिनट पे देखोगे तो हमारा यहाँ पे मॉर्निंग सेटअप भी बन चुका था, फिफ्टीन मिनट का हाई क्रॉस होके मार्केट नीचे गया, हमारा मॉर्निंग का ट्रैप सेटअप बना था। मार्केट ने क्या किया, यहाँ पे जैसे ही प्रीवियस हाई ब्रेक हुआ, फर्स्ट फिफ्टीन मिनट कैंडल की हाई ब्रेक हुई, एंट्री हुई, यहाँ पे इनको पुट की तरफ इनवाइट, मतलब इनका एसएल हंट करते हुए मार्केट यहाँ पे बहुत बड़ा जो है फॉल दे दिया। अब बहुत सारे लोग हो सकते हैं कि मैं भी इस बॉटम पे या इस सपोर्ट को देख के बुक करे, मैं भी होता तो इस सपोर्ट पे देखकर बुक करता, क्योंकि हमें इतना ट्रेंडिंग मार्केट जाएगा, इतना हैवी सेलिंग होगी, ये एक्सपेक्टेड नहीं था। कहीं ना कहीं यहाँ पे एफ आई एस की या इंस्टीट्यूशन की बहुत बड़ी सेलिंग आई होगी। बट अगर आप बात करो ना ये टारगेट की, या मे बी आप ये टारगेट कैप्चर करते, या मे बी आप सपोर्ट ब्रेक होने तक होल्ड वेट करते और ज़्यादा से ज़्यादा आप यहाँ पे 58 पॉइंट्स निकालते और ये small stop loss three two three points का होता और ये आपका बेस्ट ट्रेड बनता। और मुझे लगता है यहाँ पे बहुत अच्छा प्रॉफिट होता पर लॉट। अगर हम 58 पॉइंट्स भी बोलेंगे तो पर लॉट आपको यहाँ पे अप्रॉक्स ढाई से तीन हज़ार रुपये का, ढाई हज़ार रुपये का प्रॉफिट होना चाहिए पर lot, and that is very good, that is enough. और यहाँ पे मोस्टली ट्रेडर्स अपनी एक्सपायरी क्लोज करते हैं, Monthly Expiry. अगर आपका पहला ही ट्रेड प्रॉफिट में जा रहा है तो आपको पहला देखना ही नहीं चाहिए था और यहाँ पे आपका ट्रेड क्लोज हो जाता। अब नेक्स्ट डिस्कस करते हैं, मेरे जब मैं लाइव आया, I was live at टेन फिफ्टीन अराउंड यहाँ पे मैं लाइव आया और मेरा व्यू क्या था पहले वो समझते हैं। मैं जैसे लाइव आता हूँ ना, मैं कभी तुरंत आते से ट्रेड नहीं लेता, या जब भी मैं मार्केट खोलता हूँ मैं तुरंत आते से ट्रेड नहीं लेता, बट मैं एटलीस्ट आधा घंटा मार्केट को देता हूँ या मुझे खुद को देता हूँ मार्केट को समझने के लिए कि प्राइस एक्शन चाहता क्या है। अब मेरा व्यू ये बना क्योंकि मार्केट बहुत ट्रेंडिंग ऑलरेडी हो चुका था, वॉलेटाइल हो चुका था। यहाँ पे अब बात करते हैं वॉलेटिलिटी की, तो नेक्स्ट फेज मार्केट में जो भी आता है ट्रेंडिंग और वॉलेटाइल मार्केट के बाद वो होता है साइडवेज मार्केट। तो मुझे कहीं ना कहीं लगा कि मार्केट 19,000, ये जो 800 एक बहुत बड़ा राउंड नंबर है, यहाँ पे इतना मेजर सपोर्ट था पहले, यहाँ पे देख सकते हो मार्केट कितनी देर सस्टेन किया, तो और इतने सस्टेन के बाद ये ऊपर जाके फर्स्ट टाइम वापस यहाँ पे आ, ये कर रहा था, टेस्ट कर रहा था। वेरी वेरी हाई चांसेस थे नॉर्मल डेज पे, अगर इतनी बड़ी इंस्टीट्यूशनल सेलिंग नहीं होती नॉर्मल प्राइस एक्शन पे, it should have defended this level, ठीक है। तो ये मेरा माइंडसेट था और मैं ये जो ब्रेकडाउन है कभी एक्सपेक्ट ही नहीं किया। और अगर ब्रेकडाउन ये आता भी है यूजुअली 80% टाइम या 10 में से 8 बार यहाँ पे क्या होता, 10 में से 8 बार की बात करो यहाँ पे क्या होता, क्योंकि सेलर्स टॉप से प्रॉफिट कमा रहे हैं तो मार्केट यहाँ पे आता और जैसे ही ये ब्रेकडाउन हुआ इनकी लिक्विडिटी लेकर यहाँ पे रिवर्सल देता, क्योंकि यहाँ पर देख सकते हो सेलिंग भी इस पॉइंट पे थोड़ी वीक हो गई थी, टॉप से सेलिंग आ रही थी और मार्केट Monthly Expiry एक्सपायरी हो यूजुअली एक डेली टाइम फ्रेम पर डोजी बनाता है। सो I thought ये फॉल आ चुका है हमारा, ग्यारह सवा ग्यारह यहाँ पे बज चुके थे और अब आफ्टरनून सेशन जो है हमें टॉप पे जाते हुए देखने मिलेगा। सेकंड इस, इस जो थ्योरी है इसको सबसे ज़्यादा सपोर्ट करने वाला रीज़न जो था वो थी ये ट्रेंड लाइन। देखो ये ट्रेंड लाइन थी, ये ट्रेंड लाइन, और यहाँ पे सेलर्स इस ब्रेकडाउन पे ट्रैप हो जाते, वो लोग ये ट्रेंड लाइन देखते नहीं, ये ब्रेकडाउन समझ के पुट में जाते, ये ट्रेंड लाइन का मार्केट सपोर्ट लेता। और जैसे डेली Monthly Expiry या नॉर्मल एक्सपायरी का हाई प्रोबेबिलिटी होता है एक doji candle, I was expecting ये ग्रीन कैंडल बने बहुत बड़ी और हम जो है एक लॉन्ग ट्रेड जीरो हीरो ही बन जाता है ये बहुत बड़ा ऊपर की तरफ, क्योंकि हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि बियर्स इतने जल्दी एक्टिवेट हो जाएंगे, क्योंकि फेड का भी जो रेट इंटरेस्ट रेट था वो जो हाइक हुआ एज एक्सपेक्टेड था, कोई सरप्राइजिंग न्यूज़ नहीं थी। और यूएस मार्केट्स भी आप देखोगे तो नैस्डैक हो गया, एसएनपी हो गया, तो उस टाइम पे बुलिश थे, नो डाउट वॉलेटिलिटी हुई, बट एक ऊपर की तरफ क्लोजिंग दिए। नैस्डैक भी अगर आप देखोगे तो थोड़ा गिरा था, साइडवेज हुआ था, बट क्लोजिंग में एक बुलिश ओपनिंग, बुलिश क्लोजिंग देकर नैस्डैक भी यहाँ पे क्लोज हो गया था। तो I was expecting market should have taken this support. So यहाँ पे मैं रुक गया कि देखने के लिए let's observe, let's observe क्या होता है, क्या होता है, क्या होता है। बट यहाँ पे क्या हुआ, मार्केट ने तुरंत ट्रेंड लाइन ब्रेकडाउन देखी, एक बहुत बड़ी कैंडल बना दी और इतनी बड़ी कैंडल बनाई और एकदम से जाकर सपोर्ट पे जाके रुक गया। तो I knew.
आ, हमने एक बहुत बड़ा ट्रेंड मिस कर दिया है, हमने बहुत बड़ा मूव मिस कर दिया है। और क्योंकि ये अनएक्सपेक्टेड था, हमारे नॉर्मल बिहेवियर से अलग था, आ, क्योंकि मार्केट इतने मेजर सपोर्ट, सपोर्ट ये वाला वन हो जाएगा, ये वाला ट्रेंड लाइन का सपोर्ट टू हो जाएगा, इतने मेजर सपोर्ट वन गो में ब्रेक करना आ, कहीं ना कहीं अनएक्सपेक्टेड था, इसलिए ये जो मूव है मिस हुआ, ठीक है। और उसके बाद अगर हम बात करें, ये वन मिनट टाइम फ्रेम पे आते मूव मिस हुआ। अब अगर मार्केट, हाँ मैं रेडी रहता पुट के लिए कब, अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक होता, ये ट्रेंड लाइन ब्रेक होता, मार्केट ऐसा ऊपर एक डब्ल्यू टाइप बना था या ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट का सेटअप बना था और यहाँ से रेजिस्टेंस लेके ये ब्रेकआउट फेल होता, हंड्रेड एंड वन परसेंट में इस पुट ट्रेड में बैठा होता। लेकिन मार्केट ने यहाँ पे क्या किया, ब्रेकडाउन दिया, proper lower low price action बना के बनाते बनाते तुरंत एक ब्रेकडाउन देके रैली कर गया। मतलब मुझे दिखा कि यहाँ पे बायर्स की कहीं पे लिक्विडिटी मार्केट को नहीं मिली और सपोर्ट भी देखोगे ट्रेंड लाइन का जो ब्रेकडाउन भी है वन गो में बहुत ईजिली ब्रेकडाउन दिया, ठीक है। उसके बाद मार्केट ने बहुत बड़ी कैंडल बनाते गए बनाते गए बनाते गए। अब यहाँ पे हमने देखा, वेट किया और मार्केट को ऑब्जर्व करना समझा, क्योंकि इतने बड़े मूव के बाद मार्केट साइडवेज हो जाता है। हमने मार्केट को पूरा साइडवेज होते हुए देखा। अगेन यहाँ पर देखोगे ये भी जो मोस्ट मूव है हम ऑब्जर्व कर रहे थे और यहाँ पे एक और ट्रेंड लाइन, यहाँ पे एक स्मॉल ब्रेकआउट देके मार्केट पुट की तरफ गिरता गिरना शुरू किया। बट मुझे लगा कि ये जो ब्रेकडाउन है ये ट्रैप हो सकता है, क्योंकि Monthly Expiry अगेन कहीं ना कहीं लग रहा था मार्केट जो एक रिवर्सल दे सकता है या इतन, इस लेवल को तो एटलीस्ट डिफेंड करना चाहिए। वही हुआ, मार्केट ने इस लेवल को डिफेंड किया और वी शेप रिकवरी दी। तब हमारा जो पहला ट्रेड है आज का बैंक निफ्टी में लिया, because bank Nifty में अगर आप देखोगे यहाँ पे, हाँ ये वी शेप रिकवरी हुआ था और ये सपोर्ट से काफ़ी दूर था। अब क्या हो जाता है जब बायर्स इतना ट्राई करते हैं इसको ऊपर लेकर जाने का, जा, ऊपर लेकर जाने का, यूजुअली ये रेजिस्टेंस खा के वापस रेजिस्टेंस लेता है और नीचे आ जाता है। लेकिन मैंने बैंक निफ्टी में देखा इस फॉल में ये ज़्यादा ट्रैवल नहीं किया था, मतलब सेलर्स को यहाँ पे, जैसे यहाँ पे इतना बड़ा फॉल था बट यहाँ पे सेलर्स को ज़्यादा पैसा नहीं मिला था, एक ही कैंडल मिली थी। That's why यहाँ पे मैंने अराउंड वन टेन को ये ट्रेड लिया सी की तरफ। अगर आप लाइव स्ट्रीम में भी चेक करते हो तो वन टेन को आपको ये स्ट्रीम दिखेगा, ट्रेड दिखेगा और हमने यहाँ पे लॉन्ग ट्रेड लिया। अब क्योंकि मुझे लगा ये बहुत अच्छा मौका है और सेलिंग भी अगर आप देखोगे बहुत टाइम से स्लो सेलिंग चल रही थी। अब कैंडल देखो सारे इनडिसीजन चल रहे थे, सारे इनडिसीजन कैंडल चल रहे थे, तो मुझे लगा ये बहुत अच्छा मौका है Monthly Expiry. जैसे एस एन पी में यहाँ पे आप देख, देख सकते हो, एस एन पी पे इतना बड़ा अप मूव हुआ तो इतना बड़ा रिवर्सल हुआ, या फिर इतना मतलब you know volatile markets कैसे होते हैं। Monthly Expiry में ये मूव्स बहुत बार देखे मैंने कि लगता है चलो ये ब्रेकआउट हो गया, हो गया ख़त्म सी साइड, और अगले ही मिनट में पूरा जो गेम है वो चेंज हो जाता है। तो कहीं ना कहीं मैं, और वो हुआ भी, अगर आप देखोगे क्लोजिंग में आधे घंटे में मार्केट हंड्रेड पॉइंट्स की रिकवरी भी किया, वो हुआ भी। लेकिन मैं एक्सपेक्ट कर रहा था ये बहुत सही जगह है मार्केट को ये स्टंट परफॉर्म करने के लिए, क्योंकि बहुत सारे लोग ऑप्शन चेन देखेंगे, सारे लोग कॉल राइटिंग में बैठे हैं, कंफर्टेबली पैसा उनको मिल रहा है, ब्रेकडाउन हुआ है और फ्रेश ट्रेडर्स आके और कॉल राइटिंग कर रहे होंगे और क्वांटिटी ऐड कर रहे होंगे, तो मुझे लगा ये बेस्ट मौका है रिवर्सल का। और यहाँ पे मैंने ये भी कहा था कि स्कैल्पर्स जो है अपना टारगेट वन यहाँ पे बुक कर सकते हैं because ये एक स्विंग था और यहाँ पे मार्केट ने वन गो में इसको टच किया, पुल बैक दिया, होल्ड करने वाले रुके। और यहाँ पे एक और चीज़ बोली थी कि मैंने स्टॉप लॉस, आप यहाँ पे एक ट्रेलिंग स्टॉप लॉस इसके नीचे लगा लो, because अगर ये ब्रेकआउट है, देखो ये पुल बैक ब्रेकआउट, तो इसको जाना चाहिए, है ना, वापस नीचे आने का सेंस ही नहीं बनता। लेकिन मुझे सबसे ख़राब बात ये लगी कि लोग होप्स में इस ट्रेड को होल्ड करते गए and then they had a stop loss. और मार्केट कई बार आके अगर जो लोग होल्डिंग एक्सट्रीमली कर भी रहा था, आके वापस एंट्री के पास आ गया, वापस एंट्री के पास आ गया, वापस एंट्री के पास आया। अगर थीटा डीके का लॉस होता नो डाउट, बट बहुत मौके थे इस ट्रेड में कॉस्ट टू कॉस्ट निकलने के, एंड जो लोग नहीं निकला होप्स में बना रहा उन्होंने अगेन लॉस खा लिया। अब अगर अगला ट्रेड की बात करते हैं क्या हुआ, अब नेक्स्ट ट्रेड की बात करते हैं। ये ट्रेड में बहुत आ, मन था मेरा लेने का, लेकिन रीज़न मैंने क्यों नहीं लिया बताता हूँ, ठीक है। तो ये प्लान मेरा था कि मुझे पी की तरफ लेना है। मैं आपको यहाँ पे एक क्लिप बता देता हूँ। यहाँ पे पुट लिया जा सकता है, पुट लिया जा सकता है, पुट लिया जा सकता है, कुछ ब्रेकआउट। अगर आप यहाँ पे बात देखोगे तो एग्जैक्टली यहाँ पे मैं पुट लिया जा सकता है प्रेडिक्ट कर रहा था, और रीज़न ये था कि मार्केट ने एक और फील्ड ब्रेकआउट दिया था। लेकिन मैं एक you know एक सेकेंड थॉट मुझे इसलिए आया क्योंकि अगेन अगर आप देखोगे 15 मिनट पे जाके तो यहाँ पे मार्केट ने उस पॉइंट पे बहुत अच्छे से रेजिस्टेंस को फॉलो कर रहा था। मतलब अगर तो अगर 216 की बात करोगे तो ये कैंडल बनती है मार्केट में जब हमारा ट्रेड बन रहा था, ये 215 का 215 की ये रिजेक्शन थी और 216 पे यहाँ से मार्केट ने शुरू कॉल देना शुरू किया। तो मैं कहीं कहीं ना कहीं ये सोच रहा था कि मार्केट यहाँ पे बहुत सारे पुट बायर जो है इस रेजिस्टेंस पे, इस रेजिस्टेंस पे, इस रेजिस्टेंस पे पुट खरीद के बैठे होंगे। मार्केट इतना तो आसान नहीं है कि रेजिस्टेंस पे पुट लिया और गिर गया। मार्केट एक ट्राई करेगा, इनका एक एसएल ट्रिगर करे, सी वाले खरीदे और फिर मार्केट क्रैश करे। तो ये सेकेंड थॉट मुझे आया, तो कहीं ना कहीं मैं वेट करता गया। आ, लेकिन उसी की वजह से अगर आप देखोगे यहाँ पे प्रॉपर रेजिस्टेंस मार्केट फॉलो कर रहा था, प्रॉपर यहाँ पे रेजिस्टेंस फॉलो कर रहा था, और उसी की वजह से ये ट्रेड हम थोड़ा सेकंड डाउट या थोड़ा डाउट में आया। और मैं नहीं चाहता था कि आफ्टर एक ट्रेड जो हमने एक बजे लिया था जो कि इतना अच्छा गया, हम यहाँ पे जल्दबाजी में ट्रेड ले। और जो एक्सपायरी में यूजुअली क्या होता है, अगर एक भी स्टॉप लॉस हिट होता है या प्रॉफिट से रेड में चले जाते हैं तो माइंडसेट खराब होता है और ओवर ट्रेडिंग में हम चले जाते हैं। इसलिए ये ट्रेड अवॉइड करना सोचा। बट ये ट्रेड जो है ट्रेड ऑफ द डे बनता, इसने जो है ऑलमोस्ट 80 पॉइंट्स का फॉल दिया और यहाँ पे थ्री एक्स से ज़्यादा प्रीमियम हुआ। तो कभी ना अब ये थोड़ा फोमो हुआ कि यार लिया जा सकता था, लेकिन मार्केट में यही होता है। ये जो ये जो मूव आता है ना, ऐसे मूव जो होता है जो आपको पता होता है आपके सेटअप में भी बैठते हो और आप हंड्रेड परसेंट उसे लेने का प्लान भी करते हो, बट उन्नीस बीस के कारण या सेकंड थॉट के कारण आप रुक जाते हो और ट्रेड बाद में रैली कर देता है। यहाँ पे क्रिएट होता है फोमो, जिसकी वजह से हम जाके अपना पूरे दिन का पेशेंस जो हमने तीन बजे तक रखा था, वो लास्ट मिनट में जाके हम पूरा गवा देते और लॉस कर बैठते। तो यहाँ पे मैंने ये you know ये ऐसे सिनेरियोज मैंने इतने बार देखे, इतने बार देखे कि अब है ना फ़र्क ही नहीं पड़ता। अब जो दिल है ना पत्थर दिल बन गया। ये जो ट्रेड मिस होना, बड़ा प्रॉफिट मिस होना, जहाँ पे मेरा व्यू राइट था, सब राइट था, लेकिन ट्रेड ना लेना या ट्रेड लेके जल्दी कॉस्ट टू कॉस्ट एग्जिट करना, ये जब आप हज़ार बार सिनेरियो कर लेते हो, हज़ार बार ये चीज़ आपके साथ होती है ना, तो फ़र्क ही नहीं पड़ता। इसे ही हम एक्सपीरियंस बोलते हैं। न्यू ट्रेडर को यहाँ पे इतना अफेक्ट होता है, इतना अफेक्ट होता है कि वो जो स्टेप्स इसके बाद लेता है वही उसका कारण बनता है अकाउंट ड्रॉ डाउन करने का। तो मैं अगर आपको एडवाइस देना चाहूँगा तो ये रहेगी कि इतना मार्केट में एक्सपीरियंस गेन कर लो कि मार्केट में कुछ भी हो जाए, दुनिया यहाँ पे 2000 का 2000 पॉइंट्स का इंडेक्स एक दिन में गिर जाए, फिर भी आपके अंदर फोमो नाम की चीज़ नहीं होना चाहिए, फियर नाम की चीज़ नहीं होना चाहिए, ग्रीड नाम की चीज़ नहीं होना चाहिए। आप ये समझो, अगर आप 20 साल हो, 25 साल के हो, 30 साल के हो, और अगर आप साठ साल, सत्तर साल, इसमें कुछ फिजिकल पावर नहीं लगती, इसमें बस मेंटल मेंटली फिट होना चाहिए। तो आप अगले सत्तर अस्सी साल तक भी जियोगे तो बस आपको लैपटॉप लेके पूरी ज़िंदगी घूमना है और ट्रेड करना है। तो ये समझो एक दिन का खेल नहीं है, हफ्ते में दो एक्सपायरी या तीन एक्सपायरी हो जाएंगे, मेजर एक्सपायरी, फिर निफ्टी निफ्टी और बैंक निफ्टी, तीन मेजर एक्सपायरी हो जाएंगे हफ्ते में। मे बी जैसे जैसे मार्केट्स में वॉल्यूम आते जाएगा, हमारे सेंसेक्स की एक्सपायरी हो गई, फिर उसके बाद मिड कैप की एक्सपायरी हो गई, इसको भी हमें you know importance आना शुरू होगी। तो मे बी एक टाइम के बाद हमें मंडे फ्राइडे से लेकर Friday to Friday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, ये सारे के सारे दिन हमें एक्सपायरी देखने मिलेगी और तब आपको ये सारे जो इमोशन से कंट्रोल लाना पड़ेगा। नहीं तो डेली कितना भी पैसा लाओ ज़ीरो, डेली पैसा लाओ ज़ीरो। तो गेट यूज टू it. जो अगर मूव मिस होते तो आप देखो मुझे कभी इतना रिग्रेट या फोमो नहीं होता, I know. उसके बाद थ्री पी एम का ट्रेड आया और हमने जो है थ्री पी एम का यहाँ पर जो ट्रेड है एकदम बहुत अच्छे से हमने कैप्चर कर पाए। पहले तो मेरा प्लान था कि यार थ्री पी एम ट्रेड लेते ही नहीं because miss हो जाएगा, because already बहुत बड़ा फॉल हुआ था, बहुत बड़ा फॉल होता है तो यूजुअली क्या होता है थ्री पी एम जो है बड़ा मूव नहीं करता। बट क्योंकि Monthly Expiry थी, यहाँ पे मैंने ऐसे बोला नहीं कि मत ही लो, लेकिन मैंने एक लेवल दिया आपको, ये लेवल सुनना, ये क्लिप सुनना, मतलब कुछ मत लो, कुछ मत लो। यहाँ पे मैं भी बोल रहा था कुछ मत लो, कुछ मत लो, लेकिन फिर जैसे ही, क्योंकि प्लान ये था कि मुझे सी के साइड जाना है फोर्टी फाइव सिक्स हंड्रेड के ऊपर, बट टू फिफ्टी नाइन को देखोगे ऑलरेडी ऊपर जा चुका था, तो मुझे बस देखना था कि क्या थ्री पी एम मार्केट इस हाई को क्रॉस करता है। तो यहाँ पे मैंने बोला कि लाइन खींच दी, अगर ये क्रॉस करता है सी की तरफ जाना, अगर ये क्रॉस होता है तो हम सी प्लान करेंगे, ठीक है, ये क्रॉस होता है तो ही, वरना छोड़ दो आज का दिन, ठीक है, ये क्रॉस होता है तो ही सी लेना, वरना छोड़ दो। और मार्केट ने आ, क्या किया, ये लेवल क्रॉस की और बहुत बड़ा एक अप मूव मार्केट दे गया, ठीक है, बहुत बड़ा अप मूव निफ्टी फिर निफ्टी में भी दे दिया। <clears throat> बेटर होता है यहाँ पे बुक करना, बट जिन लोगों ने होल्ड किया थ्री पी एम के बाद भी क्लोजिंग तक मार्केट ने थ्री थर्टी तक जो है नाइन्टी डिग्री रैली की और बहुत लोगों का इसमें पैसा बन गया, रिकवर हो गया या you know losses, मतलब अच्छा दिन अच्छा एंड हो गया Monthly Expiry को। तो ये पूरा ट्रेड का लॉजिक थे, लॉजिक्स थे, साइकोलॉजी थे, स्टार्टिंग से क्या प्लानिंग्स थे, ये पूरा आपके लिए मैंने चार्ट रीड किया है। बहुत सारे अगर ये मैंने आपको कहाँ कहाँ प्रॉफिट बन सकता था ये बताया। अब कहाँ कहाँ स्टॉप लॉस हिट हो सकता था अगर मैं वो बताऊँ तो बहुत सारे मौके थे। सबसे ज़्यादा एसएल हंटिंग इस फेज़ में होती because इस फेज़ में मार्केट बस एंट्री दे रहा है, एंट्री दे रहा था विक बना के ऊपर, एंट्री दिया विक बना के ऊपर, ब्रेकआउट दिया विक बना के नीचे, यहाँ पे तीन बार ब्रेकआउट की कोशिश की फिर ऊपर। तो एसएल हंटिंग की तो बात ही नहीं करेंगे because पूरा मार्केट एसएल हंटिंग का था। बट I am proud कि पूरे स्ट्रीम पे मैंने दो ट्रेड दिए। जब मैंने पोल किया था कि पहला ट्रेड देने के पहले अगर मैंने पोल किया था तो 40% से ज़्यादा लोग थे जो कि नो ट्रेड्स में थे। ये बात बहुत अच्छी लगी कि लोगों को अभी मार्केट में कंट्रोल आ रहा है। You know moves अगर मिस हो रहे तो ओवर ट्रेडिंग नहीं कर रहे, ग्रीड कंट्रोल कर रहे, फोमो कंट्रोल कर रहे। तो ये बहुत अच्छी बात लगी मुझे अपने Traders Paradise की जो फैमिली है उनकी, और I hope stream से जुड़ के उनकी जो ट्रेडिंग है वो इम्प्रूव होते जाएगी। अब दो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें, अगर आप एप्लीकेशन डाउनलोड करते हो आपको पता है फ्री वीडियो तो एप्लीकेशन में है ही। आप दो तीन अगर आप न्यू चीज़ें बात करें, आई बी जेड का 3.0 स्ट्रेटजी लॉन्च हो चुका है ओनली एट 499। इसके अंदर आपको एक स्पेशल कूपन कोड भी मिलेगा जिसको आप यूज़ करके यूज़ कर सकते हो किसी और कोर्स में डिस्काउंट लेने के लिए। Plus paradise master student bundle में टू थाउजेंड रुपीज़ का ऑफ चल रहा है सिर्फ इस वीकेंड के लिए, और उसके बाद नेक्स्ट मंथ से क्योंकि इसमें वीडियोस ऐड होने वाले हैं इसलिए इसका प्राइस वापस बढ़ जाएगा, इसलिए ये आप बोल सकते हो डिस्काउंट अभी चल रहा है तो आप इसका यूज़ ले लो ताकि फ्यूचर में अगले छः महीने के लिए आपको इसमें बेनिफिट हो। थर्ड ऑप्शन आपके पास मार्केट साइकोलॉजी सेटअप का आता है जो थ्री ट्रिपल नाइन के लिए अगर आपको साइकोलॉजी ठीक करनी है और सिर्फ सेटअप्स पे ट्रेड करने हैं, ठीक है। और अगर आप डीमैट अकाउंट ओपन करते हो जो कि जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आने वाले टाइम में जो भी बेनिफिट्स है, आई, आई बी जेड कोर्स तो आपको मिलने ही वाला है, बट फ्यूचर में जो भी बेनिफिट्स होंगे, फ्री वेबिनार्स हो गया, गिव अवेज हो गया, आपको उसमें पार्टिसिपेट करने का मौका मिल जाएगा। तो thank you so much for watching this video and joining our stream. मिलते हैं कल, thank you.